पीम मोदी जो बोलते हैं उसे करने में यखीन रखते हैं उसे अमनी जामा पहनाई बगए वो चैन की सांस नहीं ले दे यही उनकी कारिश हैली है और यही उनकी पहचान भी सांतियों कोई कितनी भी निरासा भैलाने की कोशिश करें लेकिन मैं देश के युवाओं को आस्वस्त करता हूँ कि आने वाले वर्ष संभावनाओं से भरे हुए है देश के कौनोमी को फाइब ट्रिलियन का बनाने को लेकर पियम मोदी मिशन मोद में लगे हैं इस लक्ष को हासिल करने के लिए मोदी सरकार किसानों की आई पढ़ाने पर लगतार जोड दे रही है भारत क्रिशी प्रधान देश है और क्रिशी देश की जीडिपी का एक बड़ा आधार है मोदी सरकार किसानों की आई पढ़ाने के लिए खेती बाड़ी की अलाबा पशुपालन को भी बढ़ावा दे रही है बीते कुछ दश्कों से पशुपालन में किसानों के लिए बड़ी समस्या जानवरों की बिमारी थी पशुपालन के बिमार होने उचित चारा ना मिलने और कम उत्पादन की नसल होने के कारण शित्र की ब्रिधी दर भी कम हो रही थी सरकार के आंकडों की अन्फार भारत में एक गाई साल में करीब 2000 किलो दूद देती है जबकि अमेरिका में 10,000 किलो इसराइल में 12,000 किलो भारत में भी प्रतिगार दूद उत्पादन बढ़ाने के लिए हाली में पियम मूदी ने मत्रा में अन्टीका करण कारिकरम का आगास किया पशुपालक किसानों की आज जितनी कमाई हो रही है उसके मुकाबले बेतर नसल के गोधन से 6-8 गुनी अधिक कमाई हो सकती है भारत ने इसके लिए अमेरिका की दो कंपनियों को निक्त किया है जिसके पास माना जाता है कि सबसे उन्नत कृतियम गर्वाधान की तकनीक है जिससे स्वस्त पशुधन पैदा किया जा सकता है कृत्रिम गर्वाधान की इस नई तकनीक से किसान चाहे थो सिर्फ बच्री का ही विकर्प चुन सकते हैं नीती आयोग को भी उमीद है कि पशुधन उत्पादन की गुनवत्ता और परिमान में बिर्धी होने से डेश की जेडिपी में ग्रावीन भारत का महत्वपोर्ण योगदान होगा नीती आयोग के नुसार पशुपालन और डेली से क्रिश्य उत्पादन के मुकाबले किसान अपने मुनाफ़े को दस गुना बढ़ा सकते हैं मुदी सरकार पशुपालन में आ रही किसानों की बाधाओं को दूर करने के लिए और पशुपालक किसानों को फाइदा पहुँचाने के लिए 13,000 करोड उपे की परियोजना को मंजूरी दे चुकी है इसके अलाबा पशुपाल को हर साल 105 करोड टीके लगबाई जाएंगे जिससे भारत के गोजातिय पशुधन को एफमडी मुक्त किया जाएगा इससे भारत के दूद और दुगद उत्पादों को दुनिया भर में लोग शुईकार करेंगे